नमस्कार। जैसा कि आपको विदित है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा चयन आयोग ने बावन सौ लेखपाल के पदों की घोषणा की है और इस संदर्भ में संस्था के द्वारा आपको सारी जानकारियां प्रस्तुत की गई हैं। और मैं आज आप सभी से इसी परिप्रेक्ष्य में बात करूंगा कि लेखपाल में भूमि की पैमाइश कैसे की जाती है, या हम सुनते हैं कि आ, इंच, गज, मीटर, सेंटीमीटर या बिस्वा, बिस्वासी, कचवासी या हेक्टेयर क्या होता है, एकड़ क्या होता है। चूंकि लेखपाल की परीक्षा में पिछली बार क्वेश्चन आया हुआ था कि एक एकड़ में कितना वर्ग गज होता है, तो आज हम जिस टॉपिक पर चर्चा करेंगे आप सभी से, यह टॉपिक महत्वपूर्ण रहेगा लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए, क्योंकि भूमि की पैमाइश से संबंधित मात्रकों से प्रश्न बना हुआ है और लेखपाल की इस भर्ती के बारे में संस्थान के द्वारा आपको सारी जानकारियां दी गई हैं। और फिर भी दोस्तों, यहाँ एक नंबर लिखा हुआ है, तो आपको व्हाट्सअप करना है लेखपाल एंट्री लिख करके, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, अगर आपको भविष्य में लेखपाल बनना है तो आप हमारी संस्था से अवश्य जुड़ें और संस्था द्वारा चलाए जा रहे इस क्लास में, इस पाठ्यक्रम में आप शामिल हो और दोस्तों उसका अनुभव बहुत शानदार रहेगा। तो अगर आपको ज्वाइन करना है हमारा बैच तो क्या करना है, आपको व्हाट्सअप करना है लेखपाल एंट्री लिख करके इस number eight seven three six zero nine three three one seven. जैसे ही आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करेंगे हमारी काउंसलिंग टीम आपसे जुड़ेगी और आपको पाठ्यक्रम के बारे में या एडमिशन प्रक्रिया के बारे में सारी जानकारियां आपको आसानी से प्राप्त हो जाएंगी। तो मैं आपका अपना दोस्त आर कुमार आज विज्ञान विषय के एक सेगमेंट के साथ उपस्थित हुआ हूं और आज मैं चर्चाएं करूंगा आप सभी से भूमि की पैमाइश के बारे में। तो दोस्तों, भूमि की पैमाइश की हम बात कर लेते हैं। कुछ विशेष मात्रक ऐसे हैं जिन पर हम सभी को चर्चाएं आपसे करनी है। तो भूमि पैमाइश के मात्रक यहां सबसे पहले हम समझेंगे इंच के बारे में कि इंच को कैसे हम सेंटीमीटर में बदल दें या इंच को किस प्रकार से हम आ, यार्ड यानी कि गज में बदलते हैं और किस प्रकार इंच को हम मीटर में बदलते हैं। तो दोस्तों आइए हम क्लास को शुरू करते हैं। जैसे अगर प्रश्न पूछा गया कि एक इंच बराबर कितना सेंटीमीटर के होता है, ठीक, यानी कि एक इंच में कितना सेंटीमीटर होता है, तो हम सबको पता है कि ये होता है दो पॉइंट पाँच चार सेंटीमीटर। लेकिन हमने ज्ञात कैसे किया, ये कैसे निकाला गया, यह प्रश्न आ सकता है आप सभी से। या एक इंच ना देकर के पांच इंच पूछ ले कि पांच इंच में कितना सेंटीमीटर होता है, तो कैसे इसको निकालेंगे। देखिए क्या करना है आपको दोस्तों, आपको करना है कि एक गुणे सौ बटे उनतालीस दशमलव सैंतीस, तो इस फार्मूले से आपको इंच से सेंटीमीटर बदलने में आसानी होगी। यदि पूछता है कि पांच सेंटीमीटर में कितना इंच होता है, तो क्या करना है आपको, यहां पांच गुणे सौ बटा उनतालीस दशमलव तीन सात लिखना है, तो वो इंच में जो आपका इंच रहेगा वो सेंटीमीटर में निकल जाएगा। तो इसी डिजिट से ये निकाला गया है, मैंने पहले इसको ज्ञात किया है कि एक इंच बराबर कितना सेंटीमीटर। तो ध्यातव्य रहे कि ये कितना आता है, ये आता है दो दशमलव चार पांच सेंटीमीटर। अगर आप इस फॉर्मूले से निकालेंगे तो ये बिल्कुल इतना ही आएगा। अब दोस्तों क्वेश्चन ये पूछता है कि एक इंच में कितना मीटर होता है। यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एक इंच में कितना मीटर होता है, यह हम कैसे ज्ञात करें। क्योंकि प्रश्न लेखपाल की परीक्षा में यहां से लगातार आया हुआ है, तो ध्यान रहे zero point zero two four zero two five four ये आता है आपका मीटर में, इस बात का ध्यान रहे। अब प्रश्न ये उठता है कि आखिर यह डिजिट कैसे निकाली गई है, तो ध्यान देना आपको क्या करना है दोस्तों, एक गुणे एक बटे उनतालीस दशमलव तीन सात, अगर हम ये फार्मूला इस्तेमाल करेंगे तो हमें यह जो इंच होगा ये आसानी के साथ मीटर में प्राप्त हो जाएगा।
फिर देखिए यहीं से एक प्रश्न और बनता है कि एक इंच में कितना गज होता है। गज का मतलब यार्ड होता है। देखिए हम देखते हैं शहरों में या गांव में जब पैमाइश होती है जमीन की, भूमि की, तो उसको स्क्वायर यार्ड या स्क्वायर फीट में करते हैं। तो अगर क्वेश्चन ऐसा बनता है कि एक इंच में कितना गज होता है, कितना यार्ड होता है, दोस्तों यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ध्यान देना आप लोग। ये होता है आपका zero point zero two seven seven गज। अब ये गज कैसे निकाला गया, तो ध्यान देना आप लोग, एक गुणे एक बटा छत्तीस, यानी कि क्या करेंगे, अगर आपको एक इंच का पूछ रहा है कि एक इंच में कितना गज होता है, तो आपने क्या करना है कि वन बाई थ्री सिक्स यानी कि एक बटा छत्तीस कर देना है, तो आपका बिल्कुल कितना आ जाएगा, ये डिजिट मिल जाएगी आपको। लेकिन अगर पूछ दे कि चार इंच में कितना गज होता है, तो यहाँ चार गुणे एक बटा छत्तीस कर देंगे तो वह आसानी से प्राप्त हो जाएगा। यानी कि जो ये ऊपर दिया गया है ये इंच से सेंटीमीटर में बदलने का नियम है, और यहाँ देखिए यह इंच से मीटर में बदलने का नियम है, और यह इंच से गज में बदलने का नियम है। तो यहां देखिए मैंने इंच को निकाला सेंटीमीटर में, मीटर में और गज में। इसी तरह से कभी कभी प्रश्न ये पूछता है कि एक सेंटीमीटर में कितना इंच होता है, यानी एक सेंटीमीटर बराबर कितना इंच। क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है। और ये जो क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं यहाँ पॉइंट, ये आ चुका है यू डी ए एल डी ए दो हज़ार दस में। तो ध्यान देना कि एक सेंटीमीटर बराबर कितना इंच होता है, तो दोस्तों zero point three nine inch, यानी कि जीरो दशमलव तीन नौ इंच होता है एक सेंटीमीटर के अंतर्गत। इस बात का ध्यान दीजिएगा। तो ये रहा इंच और सेंटीमीटर। अब यहां से दो तीन पॉइंट्स और उभर करके सामने आते हैं। जैसे अब हम बात कर लेते हैं कुछ फीट के बारे में, या फीट जिसको हम फुट भी कहते हैं अपनी भाषा में। तो हमने देखा कि एक इंच में दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होता है, या फिर zero point zero two four five metre होता है, या zero point zero two seven seven yard यानी कि गज होता है। इसको आप अच्छी तरह से पेन और कॉपी पर नोट करते रहें, ठीक है। अगर आपको ऐसे ही याद करना है तो आप डिजिट को याद कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको आगे आगे परीक्षा के लिए तैयारी करनी है तो आप इस पॉइंट को जरूर लिखें। अगर इसको लिखते रहेंगे तो आपको इंच को सेंटीमीटर में, यार्ड में या मीटर में चेंज करने में कोई दिक्कत नहीं होगी।
तो दोस्तों आइए हम फुट की बात कर लेते हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए कि एक फुट, देखिए फुट को हम फीट भी कहते हैं, आपको पता होगा कि फुट, पाउंड और सेकंड है ना, एफ पी एस सिस्टम कहाँ का सिस्टम है, ब्रिटिश सिस्टम है, ठीक है ना। तो देखिए अगर क्वेश्चन ये बन जाए कि एक फुट में कितना इंच होता है, तो ध्यान रहे कि एक फुट बराबर होता है बारह इंच के, यानी बारह इंच होता है एक फुट के अंतर्गत। लेकिन अगर क्वेश्चन बन जाए कि एक फुट में कितना सेंटीमीटर होता है, ठीक है ना, हमने क्या देखा, हमने यहां पर यह देखा कि एक फुट में बारह इंच होता है, लेकिन अगर क्वेश्चन यही बन जाए कि एक फुट में कितना सेंटीमीटर होता है, देखिए एक इंच बराबर दो दशमलव पांच चार सेंटीमीटर, तो बारह इंच बराबर कितना सेंटीमीटर होगा। तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें बारह गुणे दो दशमलव पांच चार इसको हमें मल्टीप्लाई कर देना है, और जब इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका जो उत्तर आएगा वो कितना आएगा, वो आएगा तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर। यानी कि यहां पर एक क्लियर हो गया कि एक फुट में कितना सेंटीमीटर होता है। तो एक फुट में होता है तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर। परीक्षा में क्वेश्चन आया हुआ है, इस बात का ध्यान देना। और अधीनस्थ में ही यह क्वेश्चन आया है, अधीनस्थ यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड में ही यह प्रश्न आया हुआ है, इस बात का आप ध्यान देना। तो दोस्तों एक फुट में होता है बारह इंच या एक फुट में ही होता है तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर के। अब यही क्वेश्चन अगर पूछ देता है कि यानी कि एक फुट में कितना मीटर होता है, तो ध्यान देना जीरो पॉइंट थ्री मीटर के होता है एक फुट में। इस बात को आप अच्छी तरह से नॉलेज में रखिएगा, याद रखिएगा, ठीक है ना। जितनी डिजिट यहाँ दी गई है सब डिजिट भूमि की पैमाइश में उपयोग में लाई जाती है और सभी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन दोस्तों कहीं से भी आ सकता है। चलिए हम आगे बात करते हैं। अब दोस्तों हम आगे बात करेंगे कि गज के बारे में। आइए हम गज के बारे में बातचीत करते हैं आप सभी से। देखिए अगर गज की बात की जाए तो पहला प्रश्न यही बनता है कि एक गज, गज को हम क्या कहते हैं, गज को हम यार्ड भी कहते हैं, गज को हम यार्ड भी कहते हैं। क्वेश्चन बन जाए आपके सामने कि एक गज यानी कि एक यार्ड, एक गज के अंतर्गत एक गज में कितना इंच होता है। ठीक है दोस्तों, एक गज में कितना इंच होता है या कितना फुट होता है। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि एक गज बराबर होता है तीन फुट के। ठीक, तो एक गज बराबर कितना होता है? तीन फुट के। हमने अभी देखा था कि एक फुट में बारह इंच होता है। ठीक है दोस्तों, यानी कि यहां देख रहे हैं कि एक गज बराबर कितना है? तीन फुट के। और इसके पहले अभी हमने देखा था, जस्ट पहले यहां देखिए कि एक फुट में बारह इंच, तो तीन फुट में कितना इंच हो जाएगा, यह पॉइंट समझिए आप लोग। तो क्या करना है, तीन फुट में बारह तिहाई छत्तीस इंच, यानी दोस्तों एक गज में कितना इंच हो जाएगा। तो ध्यान देना, एक गज में छत्तीस इंच होता है। क्या किया हमने यहां पर, हमने यहां पर क्या किया, तीन गुणे बारह कर दिया, क्योंकि एक इंच में कितना होता है, क्योंकि दोस्तों एक फुट में बारह इंच होता है, तो तीन फुट में कितना होगा, छत्तीस इंच होगा। और अगर क्वेश्चन यहीं से बन जाता है दोस्तों कि कितना, यानी कि एक गज में कितना सेंटीमीटर होगा, तो क्या करना है आपको, इस छत्तीस को आपको गुणे करना है दो दशमलव पांच चार से, तो आपका आ जाएगा सेंटीमीटर का। अब देखिए पॉइंट्स, कभी कभी परीक्षाओं में यह पूछता है कि एक गज में कितना मीटर या कितना सेंटीमीटर होता है। ठीक है ना, यानी कि दोस्तों पूछता है कि एक गज में कितना सेंटीमीटर या कितना मीटर होता है। आइए इस पॉइंट को भी हम यहां समझ लेते हैं। ठीक है, बस आपको इतना ध्यान देना है कि एक इंच में, ठीक है ना, जब हमने इंच को चेंज किया था मीटर में और सेंटीमीटर में, वही फार्मूला आपको यहां पर इस्तेमाल करना है। अगर क्वेश्चन यहां से बनता है कि एक गज में कितना सेंटीमीटर होता है, तो इस बात का आप ध्यान दीजिएगा, ये होता है nine one point four four centimetre. अब हमने निकाला कैसे, ध्यान देना दोस्तों कि एक इंच बराबर होता है एक गुणे एक गुणे सौ बटे उनतालीस दशमलव तीन सात। तो हमने यहां पर क्या किया, हमने यहां पर किया छत्तीस गुणे सौ बटा उनतालीस दशमलव तीन सात। यह फार्मूला भी मैंने आपको यहां पर आगे बताया हुआ था, आप यहां देख सकते हैं। यहां हमने एक इंच में निकाला है और जब गज की बात करते हैं तो वहां हम छत्तीस इंच का निकालते हैं, क्योंकि एक गज में छत्तीस इंच होता है। तो हमने क्या किया, यहां पर छत्तीस इंच लिख दिया। तो दोस्तों जब हमने छत्तीस इंच यहां लिखा तो आप देख सकते हैं छत्तीस गुणे सौ बटा उनतालीस दशमलव तीन सात। जब हमने ये डिजिट उठाई तो कितना आ रहा है, इक्यानवे दशमलव चार चार सेंटीमीटर, यानी कि एक गज में इतना सेंटीमीटर होता है। अब देखिए पॉइंट यही बनता है कि एक गज में कितना मीटर होता है, तुरंत पॉइंट यही बनता है मीटर के बारे में। तो अगर हम मीटर के बारे में बातचीत करें तो बराबर कितना हो जाएगा, तो दोस्तों आपको ध्यान देना है, ये होता है zero point nine one four four. यहां देखिए पॉइंट लगा हुआ है, इस बात को ध्यान दीजिएगा, यहां पॉइंट है, ये आ जाएगा मीटर में। तो हमने क्या किया यहां पर, हमने यही किया छत्तीस गुणे एक बटा उनतालीस दशमलव तीन सात, ठीक है ना, क्योंकि एक इंच बराबर होता है एक गुणे एक बटा उनतालीस दशमलव तीन सात मीटर। लेकिन हमने यहाँ क्या ज्ञात किया, छत्तीस इंच का। तो छत्तीस इंच बराबर एक यार्ड या बराबर तीन फीट, तो छत्तीस इंच में यानी कि एक यार्ड में कितना मीटर हो जाएगा, तो ध्यान देना zero point nine one four four metre के होता है एक यार्ड में। तो दोस्तों एक गज में तीन फुट या एक गज में छत्तीस इंच या एक गज में इक्यानवे दशमलव चार चार सेंटीमीटर या फिर एक गज में zero point nine one four four ये होता है मीटर के, यानी कि इक्यानवे दशमलव चार चार सेंटीमीटर या zero point nine one four four metre. तो ध्यान देना इस प्रकार से गज को हम मीटर में चेंज करेंगे। अगर पूछ दिया आप सभी से कि तीन गज में तीन गज में कितना आ, सेंटीमीटर होता है, तो क्या करना है आपको, छत्तीस गुणे तीन करना है, ठीक है ना, छत्तीस गुणे तीन करना है, तो कितना आ जाएगा आपका, तीन तरीका नौ और छह तरीक अठारह दोस्तों, तो आपका हो जाएगा एक सौ आठ, एक सौ आठ इंच आएगा। तो एक सौ आठ गुणे सौ बटा उनतालीस दशमलव तीन सात कर देना है, यानी जितना पूछ रहा है उसी इंच से आपको इस तरह से डिवाइड और मल्टीप्लाई करना है। पूछ दिया आपसे कि दो गज में कितना मीटर होता है, तो ध्यान दीजिएगा कि दो पहले क्या निकालेंगे आप कि दो गज, अगर एक गज में छत्तीस इंच है तो दो गज में कितना इंच आएगा, कितना हो जाएगा ये बहत्तर हो जाएगा, कितना हो जाएगा भाई, बहत्तर हो जाएगा, तो बहत्तर इंच आएगा। अब इस बहत्तर इंच को आपको चेंज करना है मीटर में, तो बहत्तर गुणे एक बटा उनतालीस दशमलव तीन सात कर देंगे तो आसानी से दो गज में कितना मीटर होता है ये आपको प्राप्त हो जाएगा। इसको आप नोट करते रहिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए।
चलिए तो दोस्तों आगे हम बढ़ते हैं। अब देखिए आगे हमें क्या ज्ञात करना है। आगे हमको ज्ञात करना है दोस्तों, कभी कभी क्वेश्चन ये पूछता है कि एक वर्ग गज यानी स्क्वायर यार्ड, जिसको हम कहते हैं एक वर्ग गज, इस एक वर्ग गज में कितना वर्ग मीटर होता है। कभी कभी क्वेश्चन ये भी पूछ देता है, तो ध्यान देना, इसको स्क्वायर करके निकाल लेंगे हम। एक वर्ग गज में होता है ज़ीरो पॉइंट एट थ्री वर्ग मीटर। प्रश्न ये आ चुका है, इस बात का ध्यान दीजिएगा आप लोग। यानी कि एक गज में कितना, यानी एक वर्ग गज में होता है ये आपका ज़ीरो पॉइंट एट थ्री वर्ग मीटर, स्क्वायर मीटर होता है। ठीक है, क्वेश्चन बनेगा कि एक स्क्वायर यार्ड में कितना स्क्वायर मीटर होता है, तो आप क्या बताओगे, zero point eight three square metre होता है एक स्क्वायर यार्ड में। फिर क्वेश्चन बनता है एक वर्ग फुट, जिसको हम कहते हैं स्क्वायर फुट, एक वर्ग फुट बराबर कितना वर्ग मीटर के, यानी कभी कभी फुट को मीटर में भी चेंज करने के लिए क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो अगर हम मीटर अगर हम स्क्वायर फुट को स्क्वायर मीटर में चेंज करें दोस्तों, तो वन स्क्वायर फुट में आता है zero point zero nine square metre, वर्ग मीटर। इस बात का विशेष तौर पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यह डिजिट लगातार परीक्षाओं में पूछी गई है और आपको इसे अच्छी तरह से याद करना है। फिर क्वेश्चन पूछता है कि एक वर्ग इंच में वर्ग इंच में कितना स्क्वायर सेंटीमीटर होता है दोस्तों, तो six point four five square centimetre. ठीक है, यानी ये आपका आ गया कि एक वर्ग इंच में छह दशमलव चार पांच वर्ग सेंटीमीटर। अभी तक आपने क्या देखा, अभी तक आपने देखा इंच के बारे में या फिर गज के बारे में, सेंटीमीटर के बारे में, फुट के बारे में। अभी देखिए जो वास्तविक पैमाइश होती है भूमि की, वो किस रूप में होती है दोस्तों। जो वास्तविक पैमाइश होती है भूमि की, वह होती है कचवासी, बिस्वासी, बिस्वा, बीघा, पक्का बीघा या कच्चा बीघा। तो इस तरह से प्रश्न पूछे गए हैं।
ठीक है, एक कॉमन चीज है जिसके विषय में बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि एक बीघा में कितना बिस्वा होता है, यानी एक बीघे में कितना बिस्वा होता है। तो ध्यान देना, जो उत्तर प्रदेश का मानक है वह दोस्तों बीस बिस्वा का होता है। अभी मैं आपसे चर्चा करूंगा आगे बिस्वा के बारे में या बीघा के बारे में। आ, विश्वासी हो सकता है आपने सुना नहीं होगा, विश्वासी क्या है, उनवासी क्या है, कंचवासी क्या है। ये सारे डिजिट हैं, ये सारे मात्रक हैं जो भूमि की पैमाइश में प्रयोग में लाए जाते हैं। यहां से अधीनस्थ सेवा चयन आयोग प्रश्न पूछता है और आगे की परीक्षाओं में प्रश्न यहां से पूछ सकता है। तो जैसा कि आपने देखा यहां पर हमने गज, एक बार इसको हम रिपीट करते हैं दोस्तों, पॉइंट फिर आगे बढ़ते हैं। तो एक इंच बराबर कितना सेंटीमीटर, दो पॉइंट चार पाँच सेंटीमीटर, या कितना मीटर होता है तो zero point zero two two five four metre के होता है। फिर एक इंच में कितना गज होता है तो zero point zero two seven seven गज होता है। यह कैसे निकाला गया, सेंटीमीटर के लिए हमने क्या प्रयोग किया, इस वाले फॉर्मूले का, और दोस्तों मीटर के लिए इस फॉर्मूले का, और यार्ड के लिए इस फॉर्मूले का, ठीक है ना, इसका हमने प्रयोग किया है। फिर एक सेंटीमीटर में कितना इंच होता है तो zero point three nine inch के होता है एक सेंटीमीटर में। अब देखिए एक फुट में कितना इंच होगा तो बारह इंच होता है दोस्तों, और इस बारह इंच में कितना सेंटीमीटर होता है तो आपको इस तरह से निकाल लेना है। तो कितना आएगा आपका तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर। फिर एक फुट में कितना मीटर आएगा आपका, तो आपका आ जाएगा जीरो पॉइंट थ्री मीटर के, ठीक है ना। फिर देखिए हमने क्या देखा आगे, हमने आगे देखा एक गज या एक यार्ड, एक गज में कितना फुट, तीन फुट होता है, ठीक है ना। उसके बाद इस तीन फुट में यानी कि एक गज में कितना इंच दोस्तों, तो बारह तिहाई छत्तीस इंच हो गया। अब इस एक गज में कितना सेंटीमीटर, तो दोस्तों छत्तीस गुणे सौ बटा उनतालीस दशमलव तीन सात, तो आपका आ गया इक्यानवे दशमलव चार चार सेंटीमीटर के। फिर हमने क्या किया, फिर यहां पर अगर पूछ दिया कि एक गज में कितना मीटर होता है तो बस वही यहां पर आगे कर दिया गया है। तो ध्यान देना ये आपका आ गया zero point nine one four four metre के होता है। इसके लिए हमने क्या किया, छत्तीस गुणे एक बटा उनतालीस दशमलव तीन सात का प्रयोग किया, यहां पर ये निकल आया मीटर में। फिर देखिए अब वही गज पूछ रहा है तो इसको स्क्वायर कर देंगे दोस्तों, तो आ जाएगा एक वर्ग गज बराबर जीरो पॉइंट एट थ्री वर्ग मीटर, दोनों को स्क्वायर कर दिया गया है, ठीक है ना, क्योंकि गज पूछ रहा है, वर्ग पूछ रहा है तो वर्ग कर देंगे तो ये अपने आप डिजिट निकल के आएगी। फिर क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक वर्ग फुट में कितना वर्ग मीटर, तो ध्यान देना कि एक वर्ग फुट बराबर कितना दोस्तों होता है। अब देखिए यहां पर एक वर्ग फुट बराबर होता है zero point zero नाइन वर्ग मीटर को, ठीक है ना। चलिए आगे पूछ रहा है कि एक वर्ग इंच बराबर कितना वर्ग सेंटीमीटर। तो दोस्तों क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा छह दशमलव चार पांच वर्ग सेंटीमीटर। अब अगर आप ये समझ रहे हैं कि ये किस तरह से आया है तो ध्यान देना कि एक मीटर दोस्तों, एक जो एक फुट था, एक फुट की बात कर रहा हूं मैं, अगर एक फुट में देखिए एक फुट में कितना मीटर है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री, तो क्या कर देना है zero point zero three into zero point zero three, तो दोस्तों कितना आपका आएगा, जीरो पॉइंट जीरो नाइन होता है मीटर का। इस बात का ध्यान देना, ये कितना होता है zero point zero three nine हो जाएगा दोस्तों मीटर स्क्वायर, किसमें, एक वर्ग फुट में, ठीक है ना। क्या करना, आप केवल आपको वर्ग कर देना है, ये अपने आप डिजिट निकल के सामने आ जाएगी, ठीक है ना। चलिए अब हम आगे बात करते हैं आपसे बिस्वा और विश्वासी के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहला पॉइंट ये है कि होता है कचवासी, ठीक है ना। क्या होता है, कचवासी, विश्वासी या फिर बिस्सा, ये सारे पॉइंट होते हैं। तो देखिए जो एक कचवासी होता है, एक कचवासी यह भी भूमि की पैमाइश का ही मात्रक है। एक कचवासी बराबर होता है दोस्तों बीस उनवासी के, ठीक है ना, बीस उनवासी के। तो एक कचवासी बराबर होता है बीस उनवासी के, यह यह बराबर होता है दोस्तों three point four zero three one two five वर्ग फुट के। यानी अगर हम देखें कि जो एक कचवासी है, ये मान लीजिए एक कचवासी है, तो दोस्तों इसका एरिया कितना है, जो इसका एरिया है वो है आपका कुल मिलाकर के बीस उनवासी या तीन दशमलव चार शून्य तीन एक दो पांच वर्ग फुट होता है। क्योंकि ध्यान देना जो एक कचवासी होता है ये six point six point zero eight into hundred feet होता है, इंटू टेन फीट होता है। इस बात का आप ध्यान देना, ठीक है ना। ये कितना होता है दोस्तों, ये होता है आपका zero point six point eight zero something आगे होता है। ये है आपका दोस्तों फीट है, ठीक है ना। ये आपका क्या है, फीट है, ठीक है ना। तो ये होता है कचवासी। अब देखिए कचवासी के बाद क्या आता है, विश्वासी आता है। एक विश्वासी, जो एक विश्वासी होता है, एक विश्वासी बराबर कितना कचवासी, तो बराबर होता है बीस कंचवासी। मुझे ये उम्मीद है कि काफी लोग ऐसे होंगे जो इसको पहली बार देख रहे होंगे। एक विश्वासी में कितना होता है, बीस कंचवासी होता है। अगर हमको निकालना है कि एक विश्वासी में कितना वर्ग फुट, तो ध्यान देना क्या करना है हमको, हमको यही करना है कि बीस गुणे तीन दशमलव चार जीरो तीन एक दो पांच, यानी हमको एक कंचवासी में कितना वर्ग फुट, तीन दशमलव चार जीरो वर्ग फुट आया था, तो बीस कसवा बीस कचवासी का निकालना है, तो बीस गुणे कर देंगे तीन दशमलव चार जीरो तीन एक दो पांच दोस्तों, तो आपका निकल के आ जाएगा ये आपका sixty eight point zero six two वर्ग फुट होता है। ये आपका निकल के आ गया एक विश्वासी में कितना वर्ग फुट, तो दोस्तों ये आपका आ गया अड़सठ दशमलव जीरो छह दो वर्ग फुट आ गया आपका एक विश्वासी में। इस बात का ध्यान देना। तो ये विश्वासी हम निकाल रहे हैं। अब देखिए विश्वासी के बाद एक डिजिट और आती है दोस्तों, जिसको हम कहते हैं कचवासी, सॉरी बिस्वा। एक बिस्वा, एक बिस्वा या बिस्सा इसको कहते हैं। अपनी अलग अलग इकाइयां होती हैं मापने की, कहीं लोग बिस्सा कहते हैं, कहीं लोग बिस्वा कहते हैं। अगर हम बात करें यहां पर एक बिस्वा की या एक बिस्सा की, अगर यहां बिस्सा की या बिस्वा की बात की जाए तो एक बिस्वा में होता है दोस्तों बीस बिस्वासी। कितना होता है? बीस बिस्वासी। क्लियर? तो एक बिस्सा में बीस बिस्वासी होता है, तो क्या करना आपको निकालना है कि बीस बिस्वासी में कितना वर्ग फुट, यानी एक बिस्सा में कितना वर्ग फुट होता है। तो आपको क्या करना दोस्तों, आपको गुणा कर देना है बीस गुणे अड़सठ दशमलव जीरो छह दो वर्ग फुट। तो अगर हम इसको निकालेंगे तो जो आपकी डिजिट सामने आएगी, अब इसको गुणा कर देंगे आप लोग, जब गुणा करेंगे तो वह वर्ग फुट निकल के आएगा एक बिस्से का। तो दोस्तों तेरह सौ इकसठ समथिंग वर्ग फुट आता है एक बिस्वा के अंदर, यानी एक बिस्वा के अंदर तेरह सौ इकसठ वर्ग फुट निकल करके आता है। तो एक पॉइंट ये जानते रहिए दोस्तों आप लोग कि एक बिस्वा में कितना वर्ग फुट होता है, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। ठीक, तो यहां आपने देखा कि एक कंचवासी बराबर बीस उनवासी, ठीक है ना, या फिर एक कंचवासी में कितना वर्ग फुट, तीन दशमलव चार जीरो तीन एक दो पांच वर्ग फुट आया है। और फिर अगली इकाई क्या होती है, अगली इकाई होती है विश्वासी। और जो एक विश्वासी होगा, एक विश्वासी में कितना कंचवासी आएगा दोस्तों, एक विश्वासी में बीस कंचवासी आता है। और अगर हमको निकालना है कि एक विश्वासी में कितना वर्ग फुट, वही क्या करना है, वही हम बीस गुणे तीन दशमलव चार जीरो तीन एक दो पांच कर देंगे तो अड़सठ दशमलव जीरो दो जीरो छह दो वर्ग फुट निकल के आएगा। फिर विश्वासी के बाद क्या आता है, विश्वा या बिस्सा आता है कि एक विश्वा में कितना विश्वासी, तो बीस विश्वासी होता है। और कितना वर्ग फुट, तो यही बीस गुणे अड़सठ दशमलव जीरो छह दो कर देंगे तो आसानी से डिजिट आपके सामने आ जाएगी। तो समथिंग कितना आपका आया, ये तेरह सौ इकसठ वर्ग फुट सामने आया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जान लीजिए कि एक बिस्सा में कितना वर्ग फुट होता है दोस्तों, तो तेरह सौ इकसठ वर्ग फुट होता है एक बिस्सा के अंदर। और ध्यान देना, अगर एक वर्ग फुट में, अगर एक स्क्वायर फीट में जीरो पॉइंट जीरो नाइन वर्ग मीटर होता है तो दोस्तों क्या करना है आपको, तेरह सौ इकसठ तेरह सौ इकसठ वर्ग फुट में क्या करेंगे, गुणा कर देंगे कितने में, जीरो पॉइंट जीरो नाइन वर्ग मीटर में दोस्तों आपका निकल के सामने आ जाएगा मीटर में वो, ठीक है ना। चलिए आगे, आगे पॉइंट क्या है, अब आगे हम समझते हैं एक और पॉइंट को। आपने सुना होगा कच्चा बीघा और पक्का बीघा के बारे में। दोस्तों क्वेश्चन पूछता है कि कच्चा बीघा और पक्का बीघा क्या होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कच्चे बीघे की। कच्चा बीघा, अगर कच्चा बीघा की बात की जाए, देखो कहीं कहीं इसको बीघा बोलते हैं तो बीघा बोलते हैं, अपनी अपनी अलग अलग शैली होती है, अपनी अलग अलग भाषा होती है क्षेत्र के हिसाब से, तो इसको अलग अलग तरीके से हम लोग बोलते हैं। अगर एक कच्चा बीघा की बात की जाए तो दोस्तों कितना होता है वो वो होता है एक हजार आठ वर्ग गज के, ठीक है ना। कितना होता है, एक हजार आठ वर्ग गज के। और अगर इसको निकालेंगे हम वर्ग फीट में तो दोस्तों कितना होता है ये नौ सौ पचहत्तर वर्ग फुट होता है, ठीक है ना। तो एक कच्चा बीघा में नौ सॉरी नौ हजार पचहत्तर कितना होता है, नौ हजार पचहत्तर वर्ग फुट में। अगर आपको निकालना है कि इसमें कितना बिस्वा होता है ना, तो कुछ नहीं करना आपको, आपको करना है नौ हजार पचहत्तर गुणे तेरह सौ इकसठ, तो दोस्तों ये आपके निकल के आएगा आपका कि इसमें कितना बिस्सा होता है, ठीक है ना। तो आप बिस्सा निकाल लेंगे कि कच्चा बीघा में कितना बिस्सा होता है। फिर देखिए दोस्तों यही पॉइंट बनता है कि आखिर कितना ये वर्ग मीटर के होता है। तो ध्यान देना आपका ये आठ सौ तिरालीस लगभग होता है, आठ सौ तिरालीस वर्ग मीटर के, आठ सौ तिरालीस वर्ग मीटर के होता है। यानी एक कच्चा बीघा में कितना वर्ग मीटर हो जाएगा, तो ध्यान देना एक कच्चा बीघा में आठ सौ तिरालीस वर्ग मीटर होता है। और अगर क्वेश्चन यहीं से पूछ दे कितना ये एकड़ होगा, तो दोस्तों ध्यान रहे अगर एकड़ की हम बात करें तो ये लगभग आता है zero point two zero eight five one eight five one एकड़, या कभी कभी क्वेश्चन यही पूछता है हेक्टेयर में, तो इस बात का आप ध्यान देना। यह आ गया आपका zero point zero eight four three hectare. ये हमने अभी आपसे बात की कच्चे बीघे की, ये पक्का बीघा नहीं है, ठीक है ना। हमने यहाँ पे क्या बात की, हमने यहाँ पे बात की कच्चे बीघे की। तो कच्चे बीघे में एक हज़ार आठ वर्ग गज होता है या नौ हज़ार पचहत्तर वर्ग फुट होता है। अगर इस नौ हज़ार पचहत्तर वर्ग फुट को हम तेरह सौ इकसठ से भाग देंगे तो हमारा बिस्सा निकल के आएगा कि एक कच्चा बीघा में कितना बिस्सा होता है। आप सभी लोग कमेंट में इसको जरूर बताइएगा, ठीक है ना। फिर वही कच्चा बीघा में आठ सौ तिरालीस वर्ग मीटर के होता है। फिर दोस्तों वही कच्चा बीघा में zero point two zero eight five one एकड़ होता है। अभी आपको बताऊंगा मैं एकड़ के बारे में। और देखिए फिर दोस्तों इसी में zero point zero eight four three hectare के होता है। क्लियर, ये हो गया हेक्टेयर की बात। अब मैं आपसे आगे बात करूंगा पक्का बीघा, हेक्टेयर और एकड़ की। तो दोस्तों आइए हम बात करते हैं आगे पक्के बीघे की। अगर देखिए हम बात करें पक्का बीघा कितना होता है, तो दोस्तों ध्यान देना जो पक्का बीघा होता है वो कहीं कहीं चौवालीस बाई चौवालीस होता है, यानी चौवालीस इंटू चौवालीस। लेकिन जो हमारे यहाँ इसका जो उत्तर प्रदेश में जो इसका मानक है वो कितना दोस्तों होता है, वो पचपन गज होता है। पचपन गज और ये पचपन गज, पचपन गज और पचपन गज, ठीक है ना। तो इस बात का ध्यान देना आप लोग, यानी पचपन गुणे पचपन गज होता है। अगर हम पक्का बीघा की बात करें कि एक पक्का बीघा बराबर कितना होगा, तो एक पक्का बीघा बराबर होता है दोस्तों सबसे पहला पॉइंट एक वर्ग जरीब के, एक वर्ग जरीब के होता है, ठीक है ना। एक पक्का बीघा बराबर कितना होता है, एक वर्ग जरीब के होता है। अगर हम यही कर दें कि एक वर्ग जरीब बराबर कितना वर्ग गज, तो पचपन वर्ग गज हो जाता है। ये आपका आ जाएगा पचपन वर्ग गज, ठीक है ना। या एक पक्का बीघा में कितना बिस्सा होता है दोस्तों, तो बीस बिस्सा होता है। कितना होता है ये? ये आपका आता है बीस बिस्सा। इस बात को आप अच्छी तरह से याद करिएगा। अगर क्वेश्चन यही निकालना आपको है कि एक पक्का बीघा में कितना वर्ग फुट, तो ध्यान देना, अगर आपको वर्ग फुट निकालना है तो दोस्तों क्या करेंगे आप लोग, आप लोग गुणा कर देंगे, ये आपका आएगा सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट के वर्ग फुट। हमने यहाँ पे क्या किया है, हमने यहाँ पर दो चीजों का प्रयोग किया है, या बीस गुणे तेरह सौ इकसठ। अब ये बीस कहाँ से आया, एक पक्का बीघा में कितना, बीस बिस्सा। ये तेरह सौ इकसठ क्या है, एक बिस्सा में तेरह सौ इकसठ वर्ग फुट। अगर आप इसको गुणा करेंगे तो कितना निकल के आएगा, सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट आएगा। इसको एक तरीके से और निकाल सकते हैं दोस्तों, ध्यान देना, इसको निकालने का एक फार्मूला और है कि पचपन गुणे पचपन गुणे तीन, ठीक है ना, क्योंकि वर्ग फुट की बात हो रहा है, कर रहा है ये, तो हम क्या करेंगे, पचपन गुणे पचपन गुणे तीन, अगर हम इसका इस्तेमाल करेंगे तो यहां पर कितना आएगा, सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस, यानी कि सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट होता है एक पक्का बीघा के अंतर्गत। इस बात का आप ध्यान देना, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका पक्का बीघा निकल के आया। एक बीघा में एक वर्ग जरीब होता है, कितना होता है, एक वर्ग जरीब या पचपन वर्ग गज। क्वेश्चन ऐसे पूछेगा कि एक वर्ग जरीब में, जरीब क्या है, ये मापने का मात्रक होता है। जो लेखपाल होते हैं वो जरीब के द्वारा, दो चीजें होती, एक जरीब होता है, ठीक है ना, बताऊंगा आपको उसके बारे में, जरीब कैसी होती है या इंजीनियर चेन कैसी होती है, कैसे उससे मापते हैं, लट्ठा कितना होता है, हाथ कितना होता है, सारे पॉइंट्स, ठीक है ना। एक पक्का बीघा में एक वर्ग जरीब या पचपन वर्ग गज होगा या फिर बीस बिस्सा होगा। जो हमारे यहाँ मापक है उत्तर प्रदेश में, वो एक बीघा में कितना होता है, बीस बिस्सा का होता है। या फिर दोस्तों हम क्या करेंगे, बीस गुणे तेरह सौ जब इकसठ करेंगे तो ये सामने आपके निकल के आएगा कि सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट ये होता है एक पक्का बीघा के अंतर्गत। और हमने वहीं क्या देखा कि ये कच्चा बीघा में क्या निकल के आया था दोस्तों, ये निकल के आया था नौ हजार पचहत्तर वर्ग फुट।
ठीक है, चलिए अब हमने बात की यहां पर पक्का बीघा की, और दोस्तों अब हम बात करते हैं आप आपके सामने एकड़ की। और हाँ, इस बात का और ध्यान देना कि एक पक्का बीघा में कितना कच्चा बीघा होता है ना, तो देखिए नौ त्रिक सत्ताईस कितना है, नौ हजार पचहत्तर वर्ग फीट है। अगर इसी को हम गुणा कर देंगे तीन से तो नौ त्रिक सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस, यानी दोस्तों हो जाएगा ये तीन कच्चा बीघा, यानी कि एक पक्का बीघा में तीन कच्चा बीघा आता है। इस बात का भी आप ध्यान दीजिएगा कि एक कच्चा बीघा में ती, एक पक्का बीघा में तीन कच्चा बीघा आता है। जब इसको हम तीन से गुणा करेंगे तो सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस आता है, क्योंकि एक कच्चा बीघा में नौ हजार पचहत्तर वर्ग फुट होता है। जब उसी को हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट आपका उत्तर आ जाएगा। ये तो रही बीघा की बात। आगे एक पॉइंट और बनता है हेक्टेयर, एकड़ और एयर के बारे में। आइए समझते हैं दोस्तों हेक्टेयर, एयर और एकड़ क्या है। देखिए पहली बात समझते रहिए आप लोग कि एक जो एयर होता है दोस्तों, होता है एक एयर, एक एयर बराबर होता है सौ वर्ग मीटर के। कितना होता है? सौ वर्ग मीटर, यानी कि सौ वर्ग मीटर होता है एक एयर में। फिर देखिए यही पॉइंट बनता है कि एक हेक्टेयर बराबर कितना होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों कि एक हेक्टेयर बराबर कितना होता है, इस बात का भी ध्यान देना। तो होता है कि एक हेक्टेयर जो हमारे यहां होता है दोस्तों वो सौ गुणे सौ का होता है, ठीक है ना। तो एक हेक्टेयर बराबर हो जाता है सौ एयर के, सौ एयर या बराबर होता है दस हजार वर्ग मीटर। यानी जो हमारे यहां हेक्टेयर होता है कितना होता है वो वो दोस्तों होता है कि सौ गुणे सौ वर्ग मीटर के होता है। तो जब सौ गुणे सौ करेंगे कितना आपका आ जाएगा, यह आ जाएगा दस हजार वर्ग मीटर के। फिर यही पूछता है कि एक हेक्टेयर में कितना एकड़ होता है, तो two point four seven one एकड़ हो जाएगा आपका एक बिग एक हेक्टेयर के अंतर्गत, ठीक है ना। और दोस्तों उसके बाद देखिए यही पॉइंट ये बनता है कि अब एकड़ की बात हमको कर लेंगे। अब तक हमने क्या देखा, हमने यहां पर देखा हेक्टेयर के बारे में। और हाँ एक चीज और आपसे पूछता है यहां पर कि एक हेक्टेयर में कितना वर्ग फुट होता है, तो ध्यान देना ये होता है एक सौ सात, एक लाख ठीक। तो दोस्तों ये कितना आ गया आपका, ये आपका आ गया एक लाख सात हजार छह सौ उनतालीस वर्ग फुट। यहाँ क्या किया हमने, यहाँ हमने किया दस हजार गुणे दस दशमलव छह आठ जब करेंगे तो दोस्तों इसमें गुणा करेंगे तो यह डिजिट निकल के आती है। यानी कि जब हम लोग दस हजार वर्ग मीटर में दस गुणे छह आठ का गुणा करते हैं तो यह आपका एक सौ सात दशमलव सॉरी एक लाख सात हजार छह सौ उनतालीस वर्ग फुट आता है, ठीक है ना। यानी कि दोस्तों कि एक हेक्टेयर में सौ एयर होता है, या फिर दस हजार वर्ग मीटर होता है, या फिर दो दशमलव चार सात एक एकड़ होता है, या एक लाख सात हजार छह सौ उनतालीस वर्ग फुट के होता है एक हेक्टेयर के अंदर। और ध्यान देना, अपने उत्तर प्रदेश में एक हेक्टेयर में लगभग छह लगभग छह बीघा आता है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। फिर देखिए दोस्तों यही पॉइंट बनता है एकड़ का कि एक एकड़, जो एक एकड़ होता है, एक एकड़ बराबर कितना स्क्वायर फीट के। तो ध्यान देना जो एकड़ हमारा होता है वो दोस्तों कितना होता है, वो होता है एक सौ दस गुणे चौवालीस, ठीक है ना। कितना होता है, वो होता है एक सौ दस गुणे चौवालीस। तो क्या करना है आपको, जब हम एक सौ दस गुणे चौवालीस गुणे तीन करेंगे तो हमारा वर्ग फुट निकल के आएगा। तो ध्यान देना ये कितना आएगा, तिरालीस हजार पांच सौ साठ वर्ग फुट, वर्ग फुट। तो दोस्तों ध्यान देना कि एक एकड़ में तिरालीस हजार पांच सौ साठ वर्ग फुट के होता है, यह भी इंपॉर्टेंट बात है। और फिर देखिए इसी में पूछता है कितना पक्का बीघा होता है, तो दोस्तों एक दशमलव छह पक्का बीघा होता है एक वर्ग फुट में, सॉरी एक एकड़ में, एक एकड़ में एक दशमलव छह पक्का बीघा आता है। या फिर दोस्तों अब देखिए अगर ऐसा पॉइंट समझेंगे आप लोग कैसे निकाला इसको हमने, तो ध्यान देना इसको निकालने का जो तरीका है वो क्या है आपका, वो दोस्तों है आपका तिरालीस हजार पांच सौ साठ को हम बटा करेंगे कितने में दोस्तों, जितना एक बीघा में होता है स्क्वायर फीट। तो इसको क्या किया हमने, सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस से क्या किया, डिवाइड कर दिया। चूंकि ये एकड़ का है ये बीघे का है, ठीक है ना। जब इसको हम डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा कट करके, वन पॉइंट सिक्स पक्का बीघा आता है। फिर यही पॉइंट बनता है कितना वर्ग गज होता है। यह क्वेश्चन मैं व्हाइट लिख लिख रहा हूं क्योंकि यह क्वेश्चन पूछा गया है। अड़तालीस सौ चालीस वर्ग गज, अड़तालीस सौ चालीस वर्ग गज। यह क्वेश्चन लेखपाल में पूछा गया है। लेखपाल की परीक्षा में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ द्वारा यह प्रश्न पूछा गया है कि एक एकड़ में कितना गज होता है। यानी इसके पहले जो प्रीवियस की परीक्षा हुई है लेखपाल की, उस लेखपाल की प्रीवियस की परीक्षा में यही प्रश्न आया था कि एक एकड़ में कितना वर्ग गज होता है। तो एक एकड़ में अड़तालीस सौ चालीस वर्ग गज होता है। मैंने आपको वर्ग फुट को गज में कैसे निकालना है इसके पहले बताया हुआ है। फिर दोस्तों यही क्वेश्चन बनता है कि कितना वर्ग मीटर के होता है, तो चार चार हजार सैतालीस चार हजार सैतालीस वर्ग मीटर होता है। तो आपने भूमि की पैमाइश के बारे में अब तक यहां पर देखा, मैंने आपसे बहुत सारे पॉइंट पर डिस्कशन किया हुआ है, इस बात का ध्यान देना। तो दोस्तों एक बार इसको रिवाइज करते हैं कि एक एयर में कितना वर्ग मीटर, एक एयर बराबर सौ वर्ग मीटर, या एक हेक्टेयर में कितना एयर होगा। एक हेक्टेयर में जब सौ एयर होगा तो दोस्तों हम क्या करेंगे, सौ गुणे सौ करेंगे, क्योंकि एक एयर में सौ वर्ग मीटर है, तो सौ गुणे सौ करेंगे तो दस हजार वर्ग मीटर। और इस एक हेक्टेयर में कितना एकड़ होता है, दो दशमलव चार सात एक एकड़ होता है। और कितना वर्ग फुट, एक लाख सात हजार छह सौ उनतालीस वर्ग फुट होता है, ठीक है ना। और एक एकड़ बराबर ये होता है तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फुट, इस बात का ध्यान देना। और दोस्तों या फिर यह कितना होता है, वन पॉइंट सिक्स जो पक्का बीघा होता है यह पॉइंट, या फिर चार हजार आठ सौ चालीस वर्ग गज होता है, या फिर चार हजार सैतालीस वर्ग मीटर होता है एक एकड़ के अंतर्गत, ठीक है। ये तो रहा एकड़ और ये हेक्टेयर, आगे एयर हो गया, जो हमने इसके पहले पॉइंट देखा हुआ है, यानी कि एक गज, ठीक है दोस्तों, एक गज में कितना इंच है, ये सारे पॉइंट्स आपने देखा। जो लोग बात देर से आए हैं इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और फिर देखिए आप लोग जो हमने आगे बातचीत की थी वह आपका ये रहा। और फिर देखिए एक कच्चा बीघा में कितना वर्ग गज, एक हजार आठ वर्ग गज, या फिर नौ हजार पचहत्तर वर्ग फुट, या फिर आठ सौ तिरालीस वर्ग मीटर, या फिर zero point two eight two zero eight five one एकड़, या फिर zero point zero eight four three hectare, या एक पक्का पक्का बीघा में कितना जरीब, एक वर्ग जरीब, या एक पक्का बीघा में कितना वर्ग गज, पचपन वर्ग गज, या फिर एक पक्का बीघा में कितना बिस्सा, बीस बिस्सा, या कितना वर्ग फुट, सत्ताईस हजार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट, या बीस गुणे तेरह सौ इकसठ कर दिए हैं। क्यों? क्योंकि एक बिस्सा में तेरह सौ इकसठ वर्ग फुट होता है।
फिर आपने देखा यहाँ पर एक कचवासी बराबर बीस उनवासी और एक कचवासी में तीन दशमलव चार जीरो तीन एक दो पाँच वर्ग फुट होता है। फिर एक बिस्वासी बराबर बीस कंचवासी, तो बीस गुणे तीन दशमलव चार जीरो कर दिए हैं, तो आपका आ गया है वर्ग फुट में अड़सठ दशमलव जीरो छः वर्ग फुट। एक बिस्सा में बीस बिस्वासी, तो बीस गुणे अड़सठ दशमलव जीरो छः दो कर दिए हैं तो तेरह सौ इकसठ आ गया, यानी कि एक बिस्सा में तेरह सौ इकसठ वर्ग फुट होता है। इस बात का ध्यान देना। उसके बाद दोस्तों आपने देखा था अभी इसके पहले इंच के बारे में, इंच, सेंटीमीटर और फुट के बारे में, ठीक है ना। तो आज देखिए हमने क्या किया, भूमि की पैमाइश के बारे में बात की और ये आपका पार्ट वन था। और इसके बाद हम लोग पार्ट टू के बारे में बातचीत करेंगे, जिसमें हम द्रव्यमान के मात्रक के बारे में बात करेंगे, दूरी के मात्रक और तापमान के मात्रक के बारे में बात करेंगे। दोस्तों देखिए, स्थिति चाहे जो भी हो, हमारा जो परम लक्ष्य होता है वो सिलेक्शन का होता है। सिलेक्शन जरूरी इसलिए है कि समाज में एक अच्छा स्थान पाने के लिए, अपने आप को बिल्डअप करने के लिए, भविष्य बनाने के लिए एक नौकरी बहुत ज़रूरी होती है। मैंने पहले बोला, परिस्थितियां कुछ भी हों, आपको तत्परता से, मेहनत से, लगन से, दृढ़ संकल्प से तैयारी करनी होगी। चूंकि हम आज पढ़ें या फिर कल पढ़ें, परीक्षा में वही आना है, ठीक है ना। परीक्षा हमको वैसे देनी है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमारा तैयार है, हमने बहुत किया है। अगर देखिए, हर बार चाहे कोई भी आयोग हो, चाहे वो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हो या फिर लोक सेवा आयोग, दोस्तों कोई भी आयोग होता है, वह हर बार परीक्षा में जो प्रश्नों का पैटर्न उसको चेंज कर देता है। तो देखिए, तैयारी कभी किसी की पूरी नहीं होती है और समय कभी बहुत नहीं होता है। समय हमेशा कम पड़ जाता है और तैयारी हमेशा अधूरी रह जाती है। हर बार की परीक्षा के बाद आपको ये मलाल होता है कि काश हमने दो चार क्वेश्चन और अधिक किया होता तो आज हमारा सिलेक्शन हो जाता। यह मलाल आपको न रहे, इसलिए उठिए, जागिए, आज से, अभी से, तुरंत। दोस्तों आज से, अभी से तुरंत क्या करना आपको, तुरंत इस नंबर पर फोन करिए eight seven three six zero nine double three one seven, तुरंत फोन करिए या दोस्तों सॉरी व्हाट्सअप करिए, और व्हाट्सअप करने के बाद आपको सारी जानकारियां तुरंत ले लेनी है। और ध्यान रहे दोस्तों, उठिए, जागिए और तब तक पढ़िए जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए। तो चलिए इस क्लास के साथ मैं फिर मिलता हूं आपसे, यानी ये पार्ट वन था। अब दोस्तों हम मिलेंगे पार्ट टू से के बारे में डिस्कस आपसे करेंगे। सभी को नमस्कार, जय हिंद।